लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें प्रवासी मजदूरों के लिए फाउंडेशन टू एजुकेट गर्ड्स ग्लोबली ने बाटे खाध्यान उपखंडा धिकारी को सौपी हज्जारों पैकेट राहत सामग्री लोगडाउन के बीच राशन पानी के लिए बेहाल जहलावार के ग्रामेड पहाडी और प्रवासी मजदूरों के लिए फाउंडेशन टू एजुकेट गर्ड्स ग्लोबली ने मदद का हाध बढ़ाते हुए उपखंड अधिकारी अंजना शेखावत को एक तीस सो पैकेट राहत सामग्री उपलब्द कराई है फाउंडेशन के जिला प्रवंधन अधिकारी अभिनव शर्मा, एचारो अभिमन्यू महता और ब्लाक ओफसर छोटू लाल लोड़ा ने बताया कि वैस्ट्विक महमारी के बीच कोई भी भूखा न रहे इसलिए हम जरूरत मंदों के लिए खाद्यान और अन्य सेवाय उपलब्द कराने की कोशिश में जुटे हैं मतलब इस महमारी से महमारी के चलते मतलब बूख मरी उनको मजदूरी ने मिल पारी उन परिवारों को रासन उपलब्द कराया जा रहे आटा है और दाल है तेल है शकर है यह सामगरी उपलप्त कराए जा रही है यह बारा गाउंगों में इसामगरी उपलप्त कराए जा रही है तीन जर्बिच्चा शिप्रिवारों करें इसे लोगों के लिए ये राज सामगरी इस फावंदेशन ने पहुंचा ही है। इसे लोगों के लिए राज सामगरी करता है। इसे लोगों के लिए राज सामगरी इस फावंदेशन ने पहुंचा ही है। जहां पहाडी और प्रवासी मजदूर राशन और खाद्यान के इंतजार में है। बेरो रिपोर्ट टीव और इंडिया। इसे लोगों के लिए राज सामगरी करता है। इसे लोगों के लिए राज सामगरी करता है। झाल के लिए प्रवाब्या